हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों आज है 27 दिसंबर। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 27 दिसंबर 2021 के करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। इसकी पीडीएफ फाइल और डिटेल्स के साथ क्विज मिलेगी आपको हमारे एप्लीकेशन एमजेटी ऐप पर, तो गूगल प्ले स्टोर पर जाइए और एमजेटी ऐप डाउनलोड कीजिए। चलिए बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का मेरा पहला क्वेश्चन था आपसे, एशिया में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार देश कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पर दक्षिण एशिया कर लीजिए। दक्षिण एशिया में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार देश बन गया है बांग्लादेश। किस डिक्शनरी ने एनएफटी को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया? तो कॉलिंस डिक्शनरी ने एनएफटी को वर्ड ऑफ द ईयर अपना घोषित किया था। इन दोनों क्वेश्चंस के बारे में बहुत सारे स्टूडेंट ने डिटेल में आंसर किया था। आप लोग भी डिटेल में आंसर किया करो और वीडियो को शेयर भी कर दिया करो थोड़ा सा। आजकल देख रहे हैं डेली करंट अफेयर आप लोग शेयर नहीं करते हो, शेयर जरूर कर दिया करो। चलिए बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य ने गीता शोध संस्थान को मंजूरी दी? तो अभी हाल ही में पंजाब राज्य सरकार ने गीता शोध संस्थान की स्थापना को मंजूरी दी है। पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी जी ने इसकी घोषणा की मंजूरी दी है, ठीक है, घोषणा की है। Jagat Guru Nanak Dev Punjab state open university Patiala में ये स्थापित किया जाएगा। इससे क्या होगा? इससे दोस्तों यहाँ पर गीता अध्ययन को और सनातनी ग्रंथ संस्थान को स्थापित करने से वहाँ पर जो आध्यात्मिकता है या धार्मिक दृष्टिकोण है इसको बढ़ावा मिलेगा। पंजाब ने ये घोषणा की है। अभी आपको याद होगा दोस्तों, पंजाब सरकार ने ही जो, जो पूरी रथ यात्रा होती है ना उसको टैग दिया था, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। पंजाब कहाँ पर है मैप में? पंजाब यहाँ पर है मैप में, ये रहा पंजाब। अपना बॉर्डर ये जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी से शेयर करता है, हिमाचल प्रदेश से शेयर करता है, हरियाणा और राजस्थान से शेयर करता है। पंजाब की राजधानी चंडीगढ़ है। चरणजीत सिंह चन्नी जी यहाँ के कांग्रेस पार्टी से सीएम हैं। गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित और रविशंकर झा पंजाब और हरियाणा कोर्ट के करंट टाइम पर हैं चीफ जस्टिस। यहाँ पर दोस्तों हर एक वन्यजीव अभ्यारण्य है, झज्जर पचौली राष्ट्रीय उद्यान है, भांगड़ा, धूमल, गिद्धा है। मैंने आपको उस दिन बताया था गिद्धा बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसको आपको याद रखना है, ठीक है। अगला देखते हैं। अगला है, हाल ही में गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2021 किसने लॉन्च किया? तो इसे लॉन्च किया है दोस्तों गृह मंत्री अमित शाह जी ने। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने गुड गवर्नेंस इंडेक्स लॉन्च किया है और ये वर्तमान में सहकारिता मंत्री भी हैं वर्तमान में, ठीक है। मैंने आपको बताया था जब जुलाई में कैबिनेट का एक्सटेंशन हुआ था तो एक और नया मंत्रालय जुड़ा था, सहकारिता मंत्रालय। तो सहकारिता मंत्रालय के मंत्री अमित शाह जी बनाए गए थे, ठीक है। तो केंद्रीय गृह मंत्री और सहकारिता मंत्री हैं। तो इन्होंने 25 दिसंबर को सुशासन दिवस के अवसर पर सुशासन इंडेक्स लॉन्च किया।
गुड गवर्नेंस डे के अवसर पर गुड गवर्नेंस इंडेक्स लॉन्च किया। ठीक है, इसमें टॉप पर कौन है? गुड गवर्नेंस में टॉप पर है गुजरात, सेकंड पर महाराष्ट्र और थर्ड पर रहा है गोवा। ओके, केंद्र शासित प्रदेशों में बात किया जाए तो दिल्ली रहा है टॉप पर। सुशासन दिवस आपको पता होना चाहिए, अभी कल ही मैंने आपको बताया था, पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती के अवसर पर मनाया जाता है। और इसी सुशासन दिवस के अवसर पर योगी आदित्यनाथ, जो कि यूपी के सीएम हैं, इन्होंने टैबलेट योजना शुरू की है। ओके, अगला क्वेश्चन, हाल ही में पहला स्वदेशी निर्मित मिसाइल वाहक को कहां से सेवामुक्त किया गया? तो अभी हाल ही में पहले स्वदेशी निर्मित मिसाइल वाहक आईएनएस खुकरी, किसे? आईएनएस खुकरी को, आईएनएस खुकरी को रिटायर किया गया या कहें डी कमीशन किया गया विशाखापत्तनम से। आईएनएस खुकरी दोस्तों ये 32 वर्षों की सेवा के बाद सेवा मुक्त हुआ है, यानी डी कमीशन हुआ है। ठीक है, देखिए डी कमीशन होना, कमीशन होना क्या होता है? कमीशन तब होता है जब उसे शामिल किया जाता है सेवा के लिए, तो उसे कहते हैं कमीशन किया गया। और अगर जब उसे सेवा मुक्त किया जाता है, यानी कि अब उसका काम खत्म हो गया है यहाँ पर, ठीक है, सेवा में या सर्विस नहीं देगा, वो विमान वाहक है, विमान वाहक पोत है, तब फिर उसे डी कमीशन कहते हैं। तो 32 वर्षों की सेवा के बाद उन्नीस सौ नवासी में ये आया हुआ था, जुड़ा हुआ था, उसके बाद अब जाकर के डी कमीशन किया गया है। इसे मझगांव शिपयार्ड्स लिमिटेड के द्वारा बनाया गया था। देखिए डी कमीशन करने का भी एक प्रोटोकॉल होता है, पूरा तरीका होता है। किसी भी जो शिप होता है, चाहे वो नेवल शिप हो चाहे कोई भी हो, उसको बहुत ही इज्जत के साथ, बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ डी कमीशन किया जाता है। यहाँ तक कि उसके जितने भी कमांडर रहे होते हैं, ठीक है, उस जहाज़ पर जब तक वो सेवा में रहता है, सबको बुलाया जाता है, जो जो अवेलेबल रहते हैं उनको बुलाया जाता है, उनकी उपस्थिति में बिल्कुल अच्छे तरीके से सैल्यूट वगैरह दे करके एक जैसे सैनिक की तरह इज्जत सम्मान दे करके उसको रिटायर किया जाता है। अब आप सोचोगे जब ये रिटायर कर दिया जाता है तो अब इसका होता क्या होगा, इतनी बड़ी बड़ी शिप कहाँ जाती होंगी? तो दोस्तों इनका दो तीन जगहों पर यूज़ होता है। जैसे कि सबसे बड़ा यूज़ तो ये होता है कि इसके जो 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 बचे बचे पार्ट होते हैं जिनका यूज़ आगे आने वाले शिप्स में एडवांस तरीके से यूज़ किया जा सकता है, उसका यूज़ होता है। दूसरा यूज़ होता है कि ये एक म्यूज़ियम के रूप में बना दिए जाते हैं। म्यूज़ियम बोले तो जैसे कि क्योंकि वो पुराने इतिहास में वहाँ के युद्ध वगैरह लड़े रहते हैं, ठीक है, तो उनके जो जो कमांडर, जो जो सेना के जो अधिकारी जो शहीद हो गए रहते हैं, उनकी तस्वीरें, पूरा का पूरा जो शिप है वो पूरा समझ लीजिए एक म्यूजियम के रूप में हो जाता है, शिफ्ट हो जाता है। तो दो तरीके से यूज हो सकता है। इसके बाद बाकी के जो पार्ट्स हैं वो भी यूज किए जाते हैं रॉ मटेरियल्स के रूप में, ठीक है। तो फिलहाल I N S Khukri जो है ये सेवा मुक्त हो गया है बत्तीस वर्षों की सेवा के बाद।
कहाँ से? विशाखापत्तनम में। ओके, आईएनएस का मतलब इंडियन नेवल शिप होता है, इसको याद रखिएगा। अगर आईसीजीएस पूछा जाए, आईसीजीएस तो इसका मतलब समझेंगे इंडियन कोस्ट गार्ड शिप। तो ये कोस्ट गार्ड का होता है, इंडियन नेवल शिप जो होता है वो नौसेना का होता है, नेवल सेना का होता है, ठीक है। अगला देखते हैं, दुनिया के तीन शीर्ष डोप उल्लंघनकर्ताओं में कौन सा देश शामिल हुआ? तो दोस्तों भारत जो है ये टॉप थ्री ऐसे देशों में शामिल हो चुका है जो डोपिंग का, डोपिंग नियमों का उल्लंघन करते हैं। भारत है तीसरे स्थान पर, सबसे ज़्यादा डोपिंग नियमों का उल्लंघन करता है रसिया। रसिया को वाडा ने चार वर्षों के लिए बैन बैन भी लगाया था, मैंने आपको बताया था इसके बारे में, ठीक है। अभी उस दिन तो ये बताया था मैंने परसों ही आपको कि रसिया जो है वो अपने देश को लेकर के नहीं रिप्रेजेंट हुआ था टोक्यो ओलंपिक में, वो एक ऑर्गेनाइजेशन के रूप में अपनी टीम के खिलाड़ियों को वहाँ पर रिप्रेजेंट किया हुआ था, ठीक है। तो याद रखेंगे आप लोग कि फेडरेशन के रूप में रसिया शामिल हुआ था, रसिया पर वैसे बैन लगा हुआ था टोक्यो ओलंपिक में शामिल होने से, ठीक है। सेकंड पर है इटली, जो डोपिंग का सबसे ज़्यादा उल्लंघन करता है। तीसरे स्थान पर है भारत, चौथे पर ब्राजील है, ठीक है। वाडा वैसे है क्या? वाडा का मतलब होता है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, और एक ऐसे ही भारत में संस्था है नाडा। नाडा का मतलब होता है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। ये लोग करती क्या हैं? ये लोग जो डोपिंग, ये एंटी डोपिंग एजेंसी हैं, यानी कि समझ लीजिए जो डोपिंग नियम नियम होते हैं उनका पालन कराती हैं। खिलाड़ी जो होते हैं वो अगर डोपिंग का यूज कर रहे हैं, सबसे पहले तो समझिए डोपिंग होता क्या है। देखिए डोपिंग मतलब ये कि कोई भी जो ऑर्डिनरी चीज़ हो उसमें कुछ ऐसी अशुद्धि मिला दी जाए जिससे उसकी परफॉर्मेंस बढ़ जाए, ठीक है, तो उसे डोपिंग कहते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स में अगर बात करें तो होता नहीं था सेमीकंडक्टर मटेरियल में, अगर इंट्रिंसिक में थोड़ा सा मिला दिया जाता था तो एक्सट्रिंसिक हो जाता था, ठीक है, तो वैसे ही उसकी परफॉर्मेंस बढ़ जाती थी। ऐसे ही यहाँ पर भी होता है, ठीक है। अगर कोई खिलाड़ी है कुछ ऐसे पदार्थ यूज कर लेता है, कुछ दवाइयाँ, कुछ मेडिसिन, कुछ केमिकल्स, जिसकी वजह से उसकी परफॉर्मेंस अचानक से बढ़ जाती है, बूस्टअप हो जाती है, तो उसे कहते हैं कि डोपिंग, ये डोप किया हुआ है, ठीक है। तो ऐसे टेस्ट होता है। इसके लिए ये वाडा और नाडा जैसी एजेंसियां हैं। नाडा भारत में काम करती हैं, वाडा विश्व में काम करता है। तो ये लोग जांच करती हैं कि खिलाड़ी जो है वो प्योर अपना परफॉर्मेंस दे रहा है या फिर किसी मादक पदार्थ या किसी ऐसे केमिकल का यूज़ करके ये परफॉर्मेंस दे रहा है। तो अगर कोई खिलाड़ी पकड़ा जाता है तो उस पर बैन लगाया जाता है। ऐसे ही रसिया में एक सौ सड़सठ मामले आए थे, इटली में एक सौ सत्तावन मामले आए, भारत में एक सौ बावन मामले आए, ठीक है, ब्राजील 78 और ईरान 70 मामले आए। तो इसमें देखा गया सबसे ज़्यादा अपराधी जो मिले डोप टेस्ट में जो फेल पाए गए वो बॉडी बिल्डिंग से थे, फिर वेट लिफ्टिंग से, फिर एथलेटिक्स और रेसलिंग वगैरह भी, मुक्केबाजी वगैरह भी, इसमें भी डोपिंग के खिलाड़ी मिला करते हैं। क्लियर? तो ये आपको समझ में आया। अच्छा, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी जो है, सुनील शेट्टी को इसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था। याद होगा आपको, सुनील शेट्टी को ब्रांड एम्बेसडर इसका बनाया गया था। अगला, उत्तराखंड हाईकोर्ट के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश कौन बने? तो कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं दोस्तों संजय कुमार मिश्रा। जस्टिस संजय कुमार मिश्रा जी ये उत्तराखंड हाईकोर्ट के नए कार्यवाहक या कहें एक्टिंग चीफ जस्टिस बन गए हैं। ये किसकी जगह पर आए हैं? तो ये राघवेंद्र सिंह चौहान जी की जगह पर आए हैं। आपको पता होगा काफ़ी समय से राघवेंद्र सिंह चौहान जी उत्तराखंड के चीफ जस्टिस थे, उत्तराखंड हाईकोर्ट के। तो यहाँ पर अभी अब संजय कुमार मिश्रा जी को अपॉइंट किया गया है। क्यों? क्योंकि राघवेंद्र सिंह चौहान जी ये रिटायरमेंट ले चुके हैं। तो जब ये रिटायर हुए तो आर्टिकल 223 में जो शक्तियां मिलती हैं प्रेसिडेंट को कि नियुक्ति प्रेसिडेंट करेगा, उसी शक्तियों के तहत प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने इनकी नियुक्ति की हुई है। ध्यान रखिएगा, हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनसे रिलेटेड दो तीन महत्वपूर्ण और कंफ्यूजन वाले पॉइंट होते हैं। जैसे जैसे नियुक्ति कौन करता है? तो नियुक्ति तो भारत का राष्ट्रपति करता है। शपथ कौन दिलाता है? तो शपथ उस राज्य का राज्यपाल दिलाता है। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति नियुक्ति करेगा, शपथ राज्यपाल दिलाएगा। अच्छा, इस्तीफा किसको देगा ये? तो जो न्यायाधीश होता है वो इस्तीफा देता है किसे? वो प्रेसिडेंट को इस्तीफा देता है। ठीक है, तो ये भी आप याद रखेंगे। चलिए, तो अब जो जैसे आप आए हैं ना संजय कुमार मिश्रा जी, ये तो अभी एक्टिंग है या कहीं कार्यवाहक हैं, तो परमानेंट है नहीं, तो परमानेंट है नहीं तो इनको ऐसा नहीं माना जाएगा कि ये किसी क्रम के हैं, क्रम वाला इनको नहीं माना जाएगा। क्रम उसे माना जाएगा जब कोई परमानेंट नियुक्त किया जाएगा। अभी इन्हीं को अगर एक दो महीने बाद परमानेंट कर दिया जाता है तब ये वहाँ के क्रम अनुसार होंगे अगले चीफ जस्टिस। ठीक है, क्रम समझ रहे हो ना आप लोग, जैसे होता नहीं पांचवा, दसवां, नौवां। अगला देखते हैं, उत्तराखंड के बारे में थोड़ा सा जान लो आप। उत्तराखंड यहाँ पर है मैप में, ये रहा। उत्तर प्रदेश से अलग हुआ था 2007 में, इसका नाम बदल करके उत्तरांचल से उत्तराखंड किया गया। अलग कब हुआ था? सन 2000 में ये अलग हुआ था 9 नवंबर को, लेकिन तब उत्तरांचल के रूप में अलग हुआ था। आगे चल करके 2007 में उत्तराखंड कर दिया गया। 13 जिलों को अलग किया गया था यूपी से। ये अपना बॉर्डर यूपी से शेयर करता है, हिमाचल प्रदेश से और हरियाणा से भी शेयर किया करता है। क्लियर है? गैरसैंण और देहरादून इसकी दो कैपिटल हैं। देहरादून विंटर कैपिटल है, गैरसैंण समर कैपिटल है। पुष्कर सिंह धामी बीजेपी पार्टी से यहाँ के चीफ सीएम हैं और राज्यपाल हैं लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह। संजय कुमार मिश्रा नए मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। अगला, हुंडई मोटर इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? तो अदिति अशोक को नियुक्त किया गया। अदिति अशोक बहुत ही फेमस गोल्फर हैं दोस्तों इंडिया की, ठीक है। तो इनको नियुक्त किया गया है हुंडई मोटर इंडिया का नया ब्रांड एम्बेसडर। इनको अगले दो वर्षों के लिए नियुक्त किया गया है, तो अगले टू ईयर तक होंगी ये अदिति अशोक हुंडई इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर।
2020 में अर्जुन पुरस्कार प्राप्तकर्ता भी हैं ये। इसके अलावा दुनिया की एकमात्र ऐसी गोल्फर हैं जिन्होंने जितने भी बड़े गोल्फ के प्रारूप होते हैं सभी में अपनी जगह बनाई हुई है। क्लियर? ब्रांड एम्बेसडर पर वीडियो जल्दी आने वाली है। देखिए आज आजकल अभी मैं वीडियो क्यों नहीं बना रहा हूँ एक्स्ट्रा, क्योंकि दोस्तों मैं चाहता हूँ कि अब जो भी वीडियो आए वो डिजिटल बोर्ड पर आए, लेकिन अभी दिक्कत ये है कि अभी स्टूडियो सेटअप हो नहीं पाया है। स्टूडियो वाले से बातचीत चल रही है, कल संडे पड़ गया था, आज शायद आए वो, ठीक है। तो अगर आज आ जाते हैं, स्टूडियो सेटअप हो जाता है तो बेहतरीन कंटेंट आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि अभी थोड़ा सा अंदर से भी नहीं लगता है, अच्छा नहीं लगता है जब आप लोग को क्वालिटी बेहतर नहीं मिलती है। सेवन ट्वेंटी पर कहा जाता है कि सेवन ट्वेंटी पर देखो तो फिर बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं उनको डाटा केवल one point five G B मिलता है, तो ये भी रहता है, उनको और भी क्लासेस देखनी रहती हैं, तो उनका डाटा खत्म होने का डर रहता है। तो इसलिए मैं चाह रहा हूँ स्टूडियो सेटअप हो जाए अच्छे से, उसके बाद तब बनाया जाए, तब ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। अभी तक जो भी चल रहा है ये मैं खुद से ही जो भी अपना हिसाब से जो भी सेट कर पाया हूँ उसी हिसाब से वीडियो बन रही थी डिजिटल बोर्ड पर। बस थोड़ा सा रुक जाइए, आज शायद शायद फाइनल हो जाए, जैसा होगा इन्फॉर्म किया जाएगा, उसके बाद लगातार वीडियो आएंगी। बहुत सारी पीपीटी मैंने बनवा कर रखी हुई हैं, बहुत सारी पीपीटी एक साथ वीडियो आनी शुरू होंगी आपकी, ठीक है। जैसे ब्रांड एम्बेसडर हुआ, सैन्य अभ्यास हुआ, पुस्तकें लेखक हुआ, कौन क्या है, इसके अलावा योजनाएं हुई, बहुत सारे टॉपिक्स मैंने आपको आपके तैयार करके रखवाए हुए हैं, पीपीटी बनी हुई है आप लोग के फीडबैक कमेंट के अनुसार। तो जैसे ही ये सब सेटअप हो जाता है, अच्छे से वर्ड क्लियर दिखने लगते हैं, तो तुरंत मैं आपको वीडियो देना शुरू कर दूंगा। अगला, बैचलर डैड के पुस्तक के लेखक कौन है? तो तुषार कपूर जो अभिनेता हैं, यहाँ पर तुषार गुप्ता हो गया है, तुषार कपूर है। तुषार कपूर जो अभिनेता हैं, एक्टर हैं, ठीक है। तो इन्होंने बैचलर डैड नाम से अपनी पुस्तक लॉन्च की है। यहाँ पर देखिए, Tusshar Kapoor, bachelor dad, my journey to fatherhood and more. तो इनकी ये पुस्तक आएगी, पेंगुइन इंडिया ने इसको प्रकाशित किया है, 2022 जनवरी में आएगी, यानी अगले महीने आएगी। करंट अफेयर की ई बुक दोस्तों ब्रह्मास्त्र की 2.0 आज आने वाली है, जिसमें जनवरी से लेकर के दिसंबर तक के सभी कंटेंट डिटेल चैप्टर वाइज होंगे, जो कि आपकी पसंदीदा रही है ई बुक, ठीक है। तो ये ई बुक आने वाली है आज, तो आप एमजेटी ऐप इंस्टॉल करके रखें, वहीं पर आएगी सबसे पहले। अगला, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ द्वारा जारी 2021 में भारत किस स्थान पर है? अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने अपनी रैंकिंग जारी की है, इसमें भारत है दोस्तों तीसरे स्थान पर। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ या इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन कहें तो इसके द्वारा जो पुरुष और महिला दोनों की रैंकिंग जारी की गई है, लेकिन पुरुषों में भारत की रैंक है तीसरी, महिलाओं में भारत की रैंक है नौवीं, यानी भारतीय टीम की, भारतीय महिला टीम जो है वो नौवें स्थान पर है और भारतीय पुरुष टीम तीसरे स्थान पर है। पहले पर कौन है? तो पहले में पुरुषों में है ऑस्ट्रेलिया और महिलाओं की टीम में है नीदरलैंड, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए भारतीय हॉकी टीम, मनप्रीत सिंह जी दोस्तों यहाँ के कैप्टन हैं भारतीय हॉकी टीम के।
आपको याद होगा भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता था और अभी दो तीन दिन पहले ही मैंने आपको बताया था कि बांग्लादेश में एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हुई तो उसमें भारत की टीम ने क्या जीता? कांस्य पदक, उसमें भी ब्रॉन्ज मेडल जीता। तो टोक्यो ओलंपिक और एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी दोनों में ही भारत के कांस्य पदक आए। भारत तीसरे स्थान पर रहा, बेल्जियम दूसरे स्थान पर अब आ गया है, ऑस्ट्रेलिया उलटफेर करते हुए टॉप पर आ गया है। महिला कैटेगरी में नीदरलैंड है फर्स्ट पर और भारत की रैंक नौवीं है। क्लियर? अच्छा, भारतीय महिला जो टीम है इसकी कैप्टन रानी रामपाल हैं और ये टोक्यो ओलंपिक में किस स्थान पर रहे? तो ये टोक्यो ओलंपिक में चौथे स्थान पर अपना सफर खत्म की थी। रानी रामपाल यहाँ की कैप्टन है, ठीक है। और मनप्रीत सिंह के बारे में मैंने आपको बताया था कि इनको खेल रत्न इस बार मिला था। इसके अलावा मैंने भारतीय हॉकी टीम के बारे में बताया था कि भारतीय महिला हॉकी टीम और पुरुष हॉकी टीम दोनों को उड़ीसा स्पॉन्सर करेगी दस वर्षों के लिए। इसके अलावा अभी बताया गया था कि पुरुष हॉकी जूनियर चैंपियनशिप जो हुई है इसका इसका अभी उड़ीसा में आयोजन किया गया और अर्जेंटीना ने जर्मनी को हरा करके जीत लिया ये वर्ल्ड कप, ठीक है, पुरुषों का जो जूनियर वर्ल्ड कप था। इसके अलावा मैंने हॉकी से रिलेटेड बताया कि खेलो हॉकी टूर्नामेंट भी अब शुरू किया जा रहा है, जैसे खेलो इंडिया हॉकी टीम, जैसे खेलो इंडिया गेम्स होता था, ऐसे खेलो इंडिया हॉकी गेम्स अब होगा। नई दिल्ली में इसका पहला संस्करण आयोजित किया जा रहा है, है ना। तो इतने क्वेश्चंस को आप याद करके रखेंगे, रिवाइज करते रहेंगे समय समय पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय वन मेले का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय वन मेले का आयोजन दोस्तों भोपाल में किया गया। भोपाल राजधानी है मध्य प्रदेश की। तो अंतर्राष्ट्रीय वन मेला यहाँ पर आयोजित किया गया है। कब से कब तक आयोजित किया गया? तो ये 22 दिसंबर से लेकर के दोस्तों 26 दिसंबर तक आयोजित किया गया। यानी ये कितने दिनों का हुआ? पाँच दिनों का, पाँच दिवसीय ये था भोपाल मध्य प्रदेश में अंतर्राष्ट्रीय वन मेला, ठीक है। इसके तहत क्या हुआ? इसके तहत जो वन उत्पाद हैं, वनों में उत्पादित होने वाले जो उत्पाद होते हैं, प्रोडक्ट्स होते हैं, उनको बढ़ावा देने के लिए ये शुरू किया गया है। साथ ही साथ जो लोग इससे जुड़े हुए हैं, यानी जो लोग इसका उत्पादन किया करते हैं, उनको व्यापार में आर्थिक मदद मिले या उनको उचित मूल्य पर उनके प्रोडक्ट बेचे जाएं, इस बात को भी ये सुनिश्चित करेगा। इसलिए प्रमोशन वगैरह करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय वन मेला आयोजित कराया गया है। क्लियर है बिल्कुल। अच्छा, अभी हाल फिलहाल में कौन सा महोत्सव मनाया गया था मध्य प्रदेश में ही, ग्वालियर में ही ड्रोन मेला मनाया गया था ना, भारत का पहला ड्रोन मेला। आपको याद होगा ज्योतिरादित्य सिंधिया जी ने इसका उद्घाटन किया था, ठीक है, ग्वालियर मध्य प्रदेश में भारत का पहला ड्रोन मेला। इसके अलावा दोस्तों अभी एक यहाँ पर एक जिला है उज्जैन, मध्य प्रदेश में ही है, वहाँ पर कुंभ मेला आयोजित कराया जाता है। कुंभ मेला वैसे चार स्थानों पर आयोजित कराया जाता है ना, कौन कौन सा? एक तो सबसे बड़ा वाला होता है प्रयागराज, फिर हरिद्वार, उज्जैन और नासिक, चार जगह पर मनाया जाता है बारह बारह वर्षों के अंतराल पर, और छः छः वर्षों के अंतराल पर अर्ध कुंभ होता है। इसके अलावा एक अभी पुष्कर मेला के बारे में मैंने आपको बताया था, राजस्थान में वो होता है, ठीक है, पुष्कर राजस्थान में पुष्कर मेला, पुष्कर पशु मेला भी कहते हैं उसे।
पशु मेला से याद आया, एक सोनपुरी मेला होता है, सोनपुरी मवेशी मेला, वो बिहार में मनाया जाता है, ठीक है। और अभी अंबुबाची मेला मैंने आपको बताया था, अंबुबाची मेला असम में मनाया जाता है। ये सभी मेला और महोत्सव आप याद रखेंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों, वीडियो में मैं पूरी कोशिश करता हूँ आपको बेस्ट से बेस्ट कंटेंट देने की, तो आप लोग मेरा सपोर्ट किया करो वीडियो को लाइक और शेयर करके। जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर किया करो, इससे मेरा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है। आजकल आप लोग Daily Current Affairs उतना शेयर नहीं कर रहे हो, ठीक है, और आजकल मैं कह नहीं रहा हूँ तो आप लोग शेयर भी नहीं कर रहे हो, वीडियो को शेयर वगैरह कर दिया करो। चलिए, मध्य प्रदेश ये है, मध्य प्रदेश के बारे में क्विकली जान लेते हैं, वीडियो लंबी जा रही है। उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और झारखंड से बॉर्डर शेयर करता है मध्य प्रदेश। भोपाल यहाँ की राजधानी है, भोपाल से भोजताल आपको याद रखना है, झील है। शिवराज सिंह चौहान बीजेपी पार्टी से सीएम है, गवर्नर है मग्गू भाई छगन भाई पटेल, नाम याद रखना है, हाल फिलहाल में नियुक्ति हुई है, नई नियुक्तियां पूछी जाती हैं। रवि विजय कुमार मलिमाथ यहाँ के करंट टाइम पर हैं चीफ जस्टिस। यहाँ पर बहुत सारे नेशनल पार्क हैं दोस्तों, पन्ना टाइगर बिहार, ठीक है, पन्ना पेंच नेशनल पार्क, कान्हा केसली, बांधवगढ़, ठीक है, और इसके अलावा Madhav national park, Sanjay national park, बहुत सारे नेशनल पार्क हैं मध्य प्रदेश में। यहाँ पर लोक नृत्य में बात करें तो तितली नृत्य, कर्म नृत्य, मटकी नृत्य फेमस हैं। अगला, डीसीजीआई ने किस वैक्सीन को 12 से 18 वर्ष के बच्चों को लगाने की मंजूरी दी? तो डीसीजीआई ने यानी drug control general of India ने दोस्तों कोवैक्सीन को मंजूरी दी दी है भारत में 12 वर्ष से 18 वर्ष तक के बच्चों को लगाने के लिए। कोवैक्सीन किसने बनाया है? भारत बायोटेक ने बनाया हुआ है, ठीक है। भारत बायोटेक दोस्तों पूरी तरीके से भारतीय कंपनी है और इसने जो वैक्सीन बनाई है ये भी पूरी तरीके से भारतीय है। तो भारत बायोटेक की जो ये वैक्सीन है, आ, नाम है कोवैक्सीन, इसे मंजूरी मिल गई है कि अब ये लगाया जा सकता है 12 से 18 वर्ष के बच्चों के बीच में भी। लेकिन ध्यान रखिएगा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अभी संबोधन किया है और अपने संबोधन में उन्होंने बताया है कि तीन जनवरी से तीन जनवरी से स्टार्टिंग होगी बच्चों में टीका लगाने की, लेकिन वो जो एज ग्रुप होगा वो होगा 15 से 18 वर्ष। ध्यान रखेंगे इस बात को, इसको दो तरीके से घुमा करके एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है। एक तो ये कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने संबोधन में कितने वर्ष के आयु उम्र वाले या कितने एज ग्रुप वालों को वैक्सीन लगाने की मंजूरी दी तीन जनवरी से, तो आप बताएंगे 15 से 18 वर्ष। लेकिन अगर पूछा जाए आपसे कि डीसीजीआई ने भारत में कितने वर्ष के कितने एज ग्रुप के बच्चों को वैक्सीन लगाने की मंजूरी दी अभी हाल फिलहाल में, तो आप बताएंगे 12 से 18 वर्ष। यानी कहने का मतलब ये कि मंजूरी तो 12 से 18 वर्ष को मिल गई है, लेकिन अभी लगाया जाना शुरू हुआ है 15 से 18 वर्ष। टोटल अभी बात करें तो 1.41 अरब लोगों को अभी तक वैक्सीनेट किया जा चुका है, कम से कम एक एक डोज दिया गया है, ठीक है। इस ये और अगर बात करें कि ये टोटल आबादी 90 परसेंट मानी जा रही है कि 90 परसेंट को एक एक डोज मिल चुका है। इसके अलावा 60 परसेंट ऐसी आबादी है जो 18 वर्ष से ऊपर ऊपर की है। ऑब्वियस सी बात है 18 वर्ष के ऊपर के सभी लोगों को लगाया जा चुका है। तो 60 परसेंट ऐसे आबादी है भारत की जिसको दोनों डोज लग चुकी है। ठीक है, फिलहाल वैक्सीन की बात आई हुई है और इधर बच्चों की बात की जा रही है, तो याद रखिएगा पाँच वर्ष से ऊपर के बच्चों को वैक्सीन लगाने की सबसे पहले मंजूरी देने वाला राज्य कौन बना? तमिलनाडु बना था। इसके अलावा एक देश है क्यूबा। क्यूबा जो दोस्तों ये बच्चों को वैक्सीन लगाने की मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश बना है। तो पहला देश क्यूबा, पहला राज्य तमिलनाडु। क्लियर? तो बस दोस्तों ये तो थे हमारे आज के दिन के टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसके अलावा एमजेटी ऐप डाउनलोड कर लीजिए, यहीं पर आपको क्विज वगैरह पीडीएफ वगैरह सब कुछ मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप से भी ज्वाइन हो सकते हो, कोई भी नोटिफिकेशन होता है, कोई भी इन्फॉर्मेशन होता है या पीडीएफ ऑनलाइनर होता है या फिर और भी चीज़ें होती हैं यहाँ पर भेजी जाती रहती हैं, तो आप इसको ज्वाइन करके रखो। ठीक है, क्वेश्चन ऑफ द डे में बात करेंगे, मृदा दिवस कब मनाया जाता है, तो मृदा दिवस आपको बताना है। आर्यभट्ट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, दोनों क्वेश्चंस के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में जरूर आंसर करने का प्रयास करना। चलिए मिलते हैं दोस्तों बस अगले दिन के वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।